आप दरगा में इंट्री करेंगे गेट से तो देखिए साइड से दुकाने लेगी हैं यहां पर मिठाई की दुकाने हैं और यहां पर कुछ जोलरी और आटिफिशेट जोलरी का भी आइटम है आप छोटी मोटी और देखिए यहां पर कीचेन और तमाम तरीके की यह खिलोने और चादर की दुकान है और तमाम तरीके की यहाँ पर दुकाने हैं और यह खजूर शिर्णी वगरा है जिसको लेना है ले सकता है हहां से और आगे बढ़ते हैं और यह देखिए जूरेगे लेडीज के बगर तो हर देवस्थान जो है हर जगा जो है खाली रहती है लेडीज के कुछ न कुछ समान आपको हर जगा मिल जाएगा ये देखिए लेडीज का समान जो है हर जगा हर जो है ऐसी जगों पर धार्मिक स्थानों पर जो है दुकान उनकी लगी रहती है इसी महान वो घूमने आती रहती हैं अब आगे चलते हैं वो देखिए आपको दरगाह दिख रही होगी पहले दरसा सवंदर था आप यहां पर कुछ कोस्ट्रल कोस्ट्रल प्रोजेक्ट चल रहा है साइड यह रोड ओड कुछ बनने वाली है हाजेली की दरफ से और जैसे देख सकते हैं कि आप यहां पर काम चालू है और यह दुकाने दुकाने आपको रोड पर हर जगा दिख जाएंगी कुछ भी आप सामान खरीना चाहते हैं खरी सकते हैं मैंने बहले बोला था कि दरसन करने के साथ साथ आप यहां पर शॉपिंग का भी मज़ा ले सकते हैं और गड़ियां है ट्वाइज है चोटे मोटे खिलोना है और ये रिलिजियस आर्टिकल्स यहां से आप खरी सकते हैं अब हम जा रहे हैं सामने दरगाह कियों दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर समंदर अभी जो गेड़ बन था इसलिए बन था कि कि यहां पर देखिए पूरा गीला है पूरा इते राजा सौनी पानी है पानी कैसे है भी लहरे ले रहा डिरा हारा ये की ते कि इसलिए EU रहे पानी कि खड़ी है पूर्य समंदर क्या रहे साम बाला ऐसानी नहींस्हक खड़े है तो यह देखिये आई इधर भी समंदर है और पानी याँ पर टपडेडे मारकर ऊपर भी आ रहा है पानी तो यह देकित प्रेंट अब्सक्राइब तो हम आ गये हैं हाजी अली शाह के दर्गाह पर और यह देखिए क्या लिखा है आस्ताना पीर हाजी अली शाह तो अजद अली पीर शाह बाबा के में गेट पर पड़े हैं यह देखिए यह गेट है और यहाँ पर पूटु वाले है इस फोटो निकालते हैं इसको निकालना है निकलवा सकते हैं लोग है पर फॉटो भीःचा रहे हैं है आप हम अंदर जाएंगे इस गेट से हम दिखाएंगे आपको यहां से कितनी दूर आना पड़ता है और मतलब मेन रोट से कितनी दूर है यहाँ पर आने के लिए आपको पीछे का एक लुक दिखाएंगे तो यह है लुक वहां से आपको आना है यहां से आना है आपको वहां से आपको पैदल चल कर आना है करीब एक किलो मेटर कर रस्ता है यह एक किलो मेटर कर रस्ता आपको जो है पैदल चल कर आना है और वहां से फिर आप ये मस्ती भरी लहरों के साथ हाजी एली शाह बाबा के दरगाह पर आ सकते हैं ये देखिए जारे नजारा देखिए बहुत ही खुबसूरा पूरी भीड़ खचा-खच भड़ी हुई है और यहां पर वेलेंटियर भी हैं जो समंदर में जाने से लोगों को रोखते हैं कि आपके लिए नुक्सान दायक हो सकता है वो देखिए डंडा लेकर जो है वो उनको भगा रहे हैं चलिए आगे चलते हैं वजार के अंदर देखते हैं यहां पर कवाली आप देख रहे हैं आज जेली साहग दरगा के अंदर ये का अंदर का दिरश्य है यहां पर प्लेट्वांग बना है जिसके उपर कवाली वगेरे का प्रोग्राम होता है लाइक कवाली यहां पर चलती है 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 दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें बिल आइकन को दबा दो और लाइक करना ना भूले अगर आप ऐसे वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज शेयर कर दो